हेलो स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल मैनेजमेंट एजुकेशन हब पर स्वागत है। इस चैनल पर आपको बिजनेस रिसर्च और मार्केटिंग से रिलेटेड सभी थ्योरीज, मॉडल्स और कंसेप्ट के पर व्याख्याएं मिलेंगी। आज हम आपको मार्केटिंग क्या है इसके बारे में बताते हैं। देखते हैं, चलिए मार्केटिंग क्या होता है। अब आपको लग रहा हो कि इतना बेसिक से हम क्यों स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि देखा गया कि लोगों के बीच में थोड़ा सा कन्फ्यूजन है कि मार्केटिंग वास्तव में होता क्या है, क्योंकि बहुत से लोग समझते हैं कि मार्केटिंग उत्पादों या सेवाओं को बेचने की कला होती है, और कुछ लोग हैं जो सोचते हैं कि मार्केटिंग प्रमोशन है, उत्पाद या सेवाओं का प्रमोशन या प्रचार है, और बहुत से लोग ये भी सोचते हैं कि मार्केटिंग उत्पाद या सेवाओं का विज्ञापन देना होता है। तो ये जो आपका बेचना या प्रचार करना या विज्ञापन देना मार्केटिंग का एक पार्ट होता है, मार्केटिंग पूरा नहीं है, पूरी मार्केटिंग इससे कहीं ज़्यादा होती है। तो वास्तव में मार्केटिंग होता क्या है इसको देखते हैं। सपोज कीजिए कि मान लीजिए हम एक एग्जांपल लेकर चलते हैं कि मान लीजिए कि कंपनी जिसका नाम है कुमार एंटरप्राइजेस, जो बालों की देखभाल जैसे शैम्पू है या कंडीशनर है या कलर है या घरेलू उपकरण श्रेणी में एक नया उत्पाद दिवाली के आसपास लॉन्च करना चाहती है। अब समस्या ये होती है कि कंपनी कैसे तय करे कि किस उत्पाद को लॉन्च किया जाना चाहिए। यहीं से शुरू हो जाती है मार्केटिंग की भूमिका। मार्केटिंग विभाग के लोग ही आपको एक कंपनी को सलाह दे सकते हैं कि कौन से नया प्रोडक्ट को लॉन्च करना चाहिए मार्केट में, बाज़ार में किस नए उत्पाद की ज़रूरत पड़ सकती है। और ये मार्केटिंग डिपार्टमेंट के लोगों को कैसे पता चलेगा कि किस तरह के प्रोडक्ट की ज़रूरत है मार्केट में? इसके लिए बहुत सारे उपाय हैं। जैसे सबसे पहला है आपका बाज़ार का सर्वेक्षण करना। जिस बाज़ार में, जिस मार्केट में आपको प्रोडक्ट लॉन्च करना है उसका सर्वेक्षण कर लीजिए। दूसरा होता है कि आप अपने उपभोक्ताओं के बीच में जाकर के उनका, उनसे बातचीत करिए कि उनको उस, उस प्रोडक्ट कैटेगरी में कौन से फीचर चाहिए, क्या चाहिए उनको, किस तरह के प्रोडक्ट की उनको ज़रूरत महसूस हो रही है। तीसरा होता है कि मार्केट, मार्केटिंग शोध करना, मार्केट में थोड़ा सा रिसर्च अपने आप से कर लेना। और चौथा होता है कि आप एक्सपर्ट जो हैं, जो विशेषज्ञ हैं, उनसे बात कर लीजिए। इन सारे उपायों को यूज करके आपको एक क्लू मिल जाता है, आपको एक आइडिया मिल जाती है किस तरह के प्रोडक्ट की ज़रूरत मार्केट में है और उस तरह के प्रोडक्ट का आप उत्पादन किया जा सकता है। अब आप देख सकते हैं कि मार्केटिंग शुरू हो गई है, अभी जो उत्पाद है या प्रोडक्ट है वो अभी अस्तित्व में आया ही नहीं, अभी तो उसकी खोज चल रही है कि किस तरह के प्रोडक्ट की हमको ज़रूरत है हमारे उपभोक्ताओं, किस तरह के प्रोडक्ट को हमको उत्पाद, उत्पाद, उत्पादन करना है हमको। तो यहाँ पे मार्केटिंग शुरू हो जाता है पहले ही। अब जब उत्पादन हो गया, मार्केटिंग में उसका मैन्युफैक्चरिंग हो गया प्रोडक्ट का, तो अब बारी आती है उसके मूल्य निर्धारण की।
तो मूल्य निर्धारण में भी आपके मार्केटिंग की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। वैसे तो किसी भी प्रोडक्ट के, किसी भी उत्पाद के मूल्य का निर्धारण करने में बहुत और फैक्टर्स होते हैं, बहुत सारे कारक काम करते हैं, जैसे कितना लागत आ रहा है, या किस तरह का प्रोडक्ट है, या किस तरह के मार्केट में है वो प्रोडक्ट, किस तरह का वहाँ पे कॉम्पिटिशन है, कॉम्पिटिटर्स या जो प्रतियोगी कंपनी है वो क्या कर रही हैं। लेकिन मार्केटिंग विभाग ये देखता है, मार्केटिंग को ये सुनिश्चित करना होता है कि जो भी प्रोडक्ट की प्राइस रखी गई है या मूल्य रखा गया है वो उसके टारगेट कस्टमर उसको खरीद सकें, वो अफोर्डेबल होना चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है मार्केटिंग की तरफ से। इसके बाद आपका जब आपने प्रोडक्ट को डिसाइड कर लिया, आपने उसका मूल्य निर्धारण कर लिया, तो बारी आती है आपके प्रचार की। क्योंकि आपको पता है कि इस समय हम लोग रह रहे हैं एक ऐसे युग में जो कि मतलब हर इंसान जो है, हर उपभोक्ता जो है सूचनाओं से घिरा हुआ है। उसके पास हर तरह की सूचनाएं हैं, चाहे वो प्रोडक्ट हो चाहे वो सर्विसेज हो, तो उसको हर तरह के प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल सकती है, उसके फीचर्स के बारे में, उसके मूल्य के बारे में, और उसके अल्टरनेटिव की हम इसकी जगह और क्या ले सकते हैं, तो सारी जानकारी उसके हाथ में है। इसीलिए कहते हैं कि आजकल जो कस्टमर है वो किंग ऑफ द बिजनेस है। तो जब उसके पास सारी जानकारी है तो आप अपने नए प्रोडक्ट को लॉन्च करने के बाद उसको आपको ज़रूरी होता है कि आप उसका प्रचार करिए, और उस प्रचार का काम भी मार्केटिंग में ही होता है, मार्केटिंग का ही काम होता है। अब प्रचार के लिए हमारे पास चार जो हैं जरिए हैं, जैसे विज्ञापन दे करके हम कर सकते हैं, या सेल्स प्रमोशन या बिक्री प्रचार, या व्यक्तिगत बिक्री या पर्सनल सेलिंग और पब्लिक रिलेशन। तो यहाँ पे मार्केटिंग का काम क्या होता है? सबसे पहला काम होता है कि बजट डिसाइड करना कि भाई हम कितना बजट लेकर चल रहे हैं, कितना हम खर्च कर सकते हैं अपने नए प्रोडक्ट को लॉन्च करने के लिए, में प्रचार करने के, लोगों को उसके विषय में जागरूक करने के लिए। दूसरा होता है जब बजट आपका मिल गया है तो उस बजट में से हमको कितना फंड हमको अलग-अलग, हमको कितना विज्ञापन में देना है, हमको कितना सेल्स प्रमोशन में देना है, पर्सनल सेलिंग में देना है, पब्लिक रिलेशन में देना है। पब्लिक रिलेशन में पैसे नहीं लगते हैं, लेकिन जो अगर आप कुछ इवेंट ऑर्गेनाइज करने हैं तो उसमें लग सकते हैं। तो हमको वो जो फंड एलोकेशन है वो हमको देखना, मार्केटिंग को तय करना पड़ता है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है आपको ये देखना है मार्केटिंग विभाग को कि कम से कम पैसे में ज़्यादा से ज़्यादा टारगेट कस्टमर तक आपके, आपकी जो विज्ञापन है वो पहुंच जाए। ये बहुत ज़रूरी होता है कि ये, और ये तभी हो सकता है जब मार्केटिंग डिपार्टमेंट सही चैनल का चुनाव करे प्रोडक्ट के अनुसार, प्रोडक्ट के अनुसार, प्रोडक्ट के यूजर्स के अनुसार ये चैनल का चुनाव होता है। जैसे मान लीजिए कि कंपनी है जो खिलौने खाली बनाती है, अब वो खिलौने का विज्ञापन वो कंटिन्यूअसली धार्मिक चैनल पे दे रही है तो कभी भी उसको सफलता नहीं मिल सकती, क्योंकि जो बच्चे हैं वो धार्मिक चैनल पे जाएंगे नहीं। तो इसके लिए ज़रूरी होता है कि आप जो उनके बच्चों के जो चैनल हैं, किड्स चैनल है, उन पर आप जा करके अपने विज्ञापन दीजिए, तभी अपने माँ बाप से डिमांड करेंगे और तभी उसकी जो है सेल्स बढ़ेगी।
तो ये ज़रूरी होता है कि सही चैनल का चुनाव करना। उसके बाद सेल्स प्रमोशनल टूल्स कौन से यूज करने हैं। सेल्स प्रमोशन में बहुत सारे टूल्स होते हैं, जैसे कि आपने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया तो आप एक सैंपल दे देते हैं फ्री में, या आपने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है तो आप कुछ फ्री गिफ्ट लगा दे रहे हैं जिससे कि लोगों को खरीदने का चाव बढ़े, या कुछ एक्स्ट्रा दे दे रहे हो। तो इस तरह से बहुत सारे जो आपके टूल्स हैं जिसको हम लोग बाद में पढ़ेंगे, तो इसमें से कौन सा टूल्स हमको यूज करना है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे मान लीजिए कि आप कोई ऐसा प्रोडक्ट है जो कि आपने ग्रामीण उपभोक्ताओं के लिए बनाया है, उसमें आप एक फ्री गिफ्ट अटैच कर रहे हैं, बहुत छोटा सा प्यारा सा कंटेनर है, बहुत डेकोरेटिव है, लेकिन ये छोटा सा जो डेकोरेटिव कंटेनर है वो आपके ग्रामीण जनता के किसी काम का नहीं है। तो इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि आपने जो सेल्स प्रमोशन के लिए जो टूल लिया गया है, जो जो भी आप दे रहे हैं वो एकदम सही होना चाहिए। इसके बाद एक एक और इम्पॉर्टेंट बहुत महत्वपूर्ण होता है कि क्या हर प्रोडक्ट के साथ पर्सनल selling ज़रूरी है? नहीं ज़रूरी है, क्योंकि वही प्रोडक्ट जिसके साथ कुछ टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं, जिसमें कुछ डिमॉन्स्ट्रेशन देने की ज़रूरत होती है, जैसे आरओ के साथ हुआ था, या जिसमें प्रेजेंटेशन की ज़रूरत होती है, या जिसमें लगता है कि बहुत सारे क्वेरीज होंगे हमारे उपभोक्ताओं के बीच में, तो उसको हमको रिप्लाई देना पड़ेगा, तो यहाँ पे आपको पर्सनल selling की ज़रूरत पड़ती है, वो भी शुरुआती दिनों में। उसके बाद वो अपने आप विज्ञापन के माध्यम से चलने लगता है। आजकल तो बहुत सारा आपके पास सोशल मीडिया है, तो उसके माध्यम से भी वो अपने आप चल जाता है। तो ये तय करना होता है कि भाई हमको सेल्स प्रमोशन के बाद हमको पर्सनल selling देनी भी है, करनी भी है कि नहीं करनी है। तो ये आपका जो पार्ट है वो प्रचार का पार्ट है, प्रमोशन का पार्ट होता है। अब जब प्रमोशन भी हो गया, प्रोडक्ट आ गया, उसकी प्राइस डिसाइड हो गई, उसका प्रमोशन भी तय हो गया, तब बारी आती है आपकी प्लेसमेंट या वितरण की, कि हमको अपने प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग पॉइंट से उस पॉइंट तक ले जाना जहाँ से हमारे कस्टमर उसको आसानी से खरीद सकें, क्योंकि ग्राहक उन्हीं प्रोडक्ट को खरीदना पसंद करते हैं जो उनको आसानी से उपलब्ध हो जाए, कम दूरी चलने पर और बिना किसी समस्याओं के। तो यहाँ पे ये देखना पड़ता है कि हमारे प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुँचाने के लिए कितने मध्यस्थ यानी कितने इंटरमीडिएरी की ज़रूरत पड़ती है। कुछ कंपनीज होती हैं जो डायरेक्ट अपने प्रोडक्ट को बेच देती हैं, जैसे एमवे है, कुछ एक दो एक को लेती हैं, कुछ दो को लेती हैं, उसको हम लोग फिर बाद में पढ़ेंगे डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स में। तो ये आपका मार्केटिंग डिपार्ट डिसाइड करता है कि भाई हमको कितने चैनल्स चाहिए, कितने इंटरमीडिएट चाहिए, इंटरमीडिएरी चाहिए, और किस तरह का हमको डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए, किस तरह का हमको वितरण चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि एक्सटेंसिव वितरण होता है। एक्सटेंसिव का मतलब होता है कि एवरी आउटलेट पे आपने अपने प्रोडक्ट को दे दिया है, जिससे कि ग्राहकों को आसानी से वो मिल जाए। कुछ होते हैं जो सिलेक्टिव होते हैं, कुछ सिलेक्टिव शॉप्स पे भी मिलेगा वो प्रोडक्ट, और कुछ होते हैं एक्सक्लूसिव, उसकी बस एक एक्सक्लूसिव शॉप होती है। तो ये डिपेंड करता है आपके प्रोडक्ट कौन सा है, तो कितने इंटरमीडिएट चाहिए, किस तरह का वितरण चाहिए, ये भी आपका मार्केटिंग का ही डिपार्टमेंट का ही काम होता है, मार्केटिंग का ही एक पार्ट होता है। तो मार्केटिंग इस तरह से हम कह सकते हैं, लोग सोचते हैं कि मार्केटिंग का मतलब होता है कि प्रोडक्ट का उत्पादन करना, प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चर करना, और उसके बाद उसकी डिलीवरी कस्टमर तक हो गई तो उसके बाद मार्केटिंग is over, marketing खत्म हो गई। लेकिन ऐसा नहीं होता। मार्केटिंग एक गतिविधि नहीं है, it is not an activity. ये आपका एक प्रक्रिया है, it is a process, और यह ग्राहकों को उत्पाद की डिलीवरी के बाद भी जारी रहता है। आप कैसे जारी रहता है? जैसे हमने प्रोडक्ट तो लॉन्च कर दिया, लेकिन और प्रोडक्ट लॉन्च करने के साथ ही हमको ये ज़रूर ध्यान रखना पड़ता है कि हमारा प्रोडक्ट मेरे कस्टमर को, मेरे जो उपभोक्ता है उनको संतुष्ट करे। तो आपको भी पता है कि हमारी जो चॉइस है, हमारी जो मतलब हम हर समय बदलती रहती है। तो जो आज हमको अच्छा लग रहा है, हो सकता है कि हमको एक महीने बाद वो अच्छा ना लगे, तो हमें उसमें कुछ नया फीचर चाहिए। तो यहाँ पे ज़रूरी होता है कि आप कंटिन्यूसली मार्केटिंग डिपार्टमेंट ये ध्यान रखें कि भाई अभी उनका प्रोडक्ट हाँ कस्टमर को सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं, उनकी ज़रूरतों को पूरी कर रहा है कि नहीं। और ये ज़रूरी होता है मार्केटिंग में after launching of the product ये ध्यान रखना ज़रूरी हो जाता है। इस प्रकार मार्केटिंग ग्राहकों की आवश्यकताओं को समझना, उसके अनुसार उत्पाद बनाना, मूल्य निर्धारित करना और संचार माध्यम से उनको उत्पाद के बारे में जागरूक करना और इस तरह वितरित करना कि उत्पाद उपभोक्ताओं को आसानी से उपलब्ध हो सके, ये पूरा आपका मार्केटिंग होता है। ठीक है, मार्केटिंग में सबसे महत्वपूर्ण होता है उपभोक्ताओं की संतुष्टि, क्योंकि जैसा हमने आपको बताया कि उपभोक्ता आजकल कहा जाता है कि उपभोक्ता ही पूरे बिजनेस का राजा है, उनको ही संतुष्ट करना है, उन वही एक संतुष्ट जो एक सेटिस्फाइड कस्टमर है वो बहुत बड़े एसेट होते हैं किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो ये ज़रूरी होता है कि आप प्रोडक्ट तो उनके अनुसार से बनाइए, कीमत उसकी मूल्य निर्धारित उनके अनुसार करिए, प्रचार कैसे करना है, उसको वितरण कैसे करना है, वो सब कुछ आज के ज़माने में, आज के युग में कस्टमर को ध्यान में रखकर किया जाता है। मार्केटिंग का कुछ और विभाग होता है, जैसे मार्केटिंग के लिए बाज़ार बड़ी तेज़ी से बदलता है, मार्केटिंग एनवायरनमेंट बहुत डायनेमिक है, बहुत कंटिन्यूसली चेंज होता रहता है। तो यहाँ पर फिर से ये देखना है कि भाई आपका प्रोडक्ट जो है लॉन्च तो कर दिया आपने, लेकिन उस पर आपको निगाह रखना, उस पर आपको नज़र बनाए रखना है कि ये प्रोडक्ट अभी भी आपके कस्टमर को, आपके उपभोक्ताओं को संतुष्ट कर रहा है या कुछ नया चाहते हैं, और अगर वो कुछ नया चाहते हैं तो क्या आप उसके लिए सक्षम हैं, क्या आप वो कर सकते हैं, आपके जो रिसोर्सेस हैं जैसे मनी वाइज या एक्सपर्टीज वाइज, तो अगर आप कर सकते हैं तो आप उसको कर, उसमें नया वो फीचर डाल करके फिर से लॉन्च कर सकते हैं। इसके अलावा कंटिन्यूसली आपको मार्केटिंग एनवायरनमेंट में नज़र रखनी पड़ती है, जिससे आने वाले खतरों को आप भांप सकते हैं और उसके लिए अपनी कंपनी को पहले से तैयार किया जा सकता है। और इसी तरह से यदि कोई अवसर आने वाला है, कोई अवसर इमर्ज हो रहा है, तो उसके लिए आप पहले से अपने को तैयार कर लीजिए और फर्स्ट मूवर बन के मार्केट का सबसे बड़ा शेयर आप ग्रैब कर सकते हैं। तो ये भी मार्केटिंग में किया जाता है।
मार्केटिंग अपने ग्राहकों के साथ अच्छे संबंध बनाए रखना भी होता है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि मार्केटिंग अपने ग्राहकों के साथ customer relationship हम कहते हैं, वो बना के रखना होता है, क्योंकि कस्टमर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके साथ ही और वो सारे जो स्टेक होल्डर होते हैं जो किसी भी कंपनी, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को आराम से चलाने के लिए ज़रूरी होते हैं, जैसे आपके जो रॉ मटेरियल सप्लायर्स होते हैं जो रॉ मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, या जो इंटरमीडिएट्स होते हैं जो प्रोडक्ट को आपकी प्रीमाइसेस से लेकर के ऐसी जगह पहुंचाते हैं जहां से कस्टमर आसानी से खरीद सकते हैं, जैसे कि रिटेल स्टोर पे, तो वह वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके अलावा एक जनरल पब्लिक भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, फाइनेंस के लोग भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। उन सब के साथ एक अच्छा संबंध बनाए रखना आप मार्केटिंग का काम होता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि मार्केटिंग उत्पाद को अगर देखा जाए तो क्या नया उत्पाद बाज़ार में लॉन्च करना है और क्या जो उत्पाद या प्रोडक्ट लॉन्च किया गया है क्या वो अभी भी ग्राहकों की ज़रूरतों को पूरी कर रहा है, यह मार्केटिंग का काम होता है। अगर हम मूल्य में देखें तो मूल्य इस तरह से निर्धारित हो कि ग्राहक उसे खरीद सके, ये भी मार्केटिंग का भाग होता है। इसके बाद प्रचार में हम देखते हैं कि बजट का निर्धारण, बजट का वितरण, चैनल का चुनाव, सेल्स प्रमोशन का चुनाव और व्यक्तिगत बिक्री की आवश्यकता का निर्णय, ये सारा कुछ आपका प्रचार में आ जाता है। इसके बाद आपका आता है वितरण। वितरण में कितने मध्यस्थों की संख्या चाहिए और वितरण का तरीका क्या होना चाहिए। पर्यावरण की स्कैनिंग सुनिश्चित करने के लिए कि लॉन्च किया गया उत्पाद ग्राहकों की ज़रूरतों को पूरी कर रहा है कि नहीं। दूसरा है अग्रिम खतरों और अवसरों का पता लगाने के लिए मार्केटिंग का काम होता है पर्यावरण की स्कैनिंग करना। तो इन नटसेल या संक्षेप में हम कह सकते हैं कि ये सारे भाग काम जो है मार्केटिंग का होता है और उम्मीद करते हैं कि आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और शेयर कीजिए।